नमस्कार दोस्तों, GS Zone YouTube channel में आपका स्वागत है। हमारा जो ये है सेकंड पार्ट है artcam 2018 के बारे में जानकारी जानकारी का। तो हम लोग सेकंड पार्ट में अभी देखने वाले हैं। यहाँ पे हमारे artcam हमने ओपन कर लिया। लास्ट टाइम में बताया था मॉडल कैसे लेना है, वहाँ से हमने मॉडल ओपन कर लिया, आठ बाई चार के साइज ले लिए। तो इसके बाद में यहाँ पे फाइल में आते हैं, यहाँ पे न्यू मॉडल है, ओपन है, क्लोज मॉडल है, ये सारी चीज़ें तो आपको पता ही है, इसके बारे में बताने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे एडिट का ऑप्शन होता है, ठीक है। तो एडिट के ऑप्शन में हम क्या क्या कर सकते हैं, ठीक है। एडिट के ऑप्शन में यहाँ पे देखिए कॉपी, कट, कॉपी, पेस्ट, ये तो कंट्रोल से कंट्रोल we से हो जाता है, कोई प्रॉब्लम नहीं। ये सिलेक्टेड है, सिलेक्टेड यहाँ पे भी बाहर है, यहाँ पे भी सिलेक्टेड है। मिरर का ऑप्शन है, मिरर का ऑप्शन यहाँ पे भी मिरर दिया है, यहाँ पे भी मिरर है। इसके बाद में ये इलोपन डिस्टोरेशन टूल दिया है, ये बाहर भी है अंदर भी है, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पे आता है ट्रांसफॉर्म का ऑप्शन। जब भी कोई हम प्रोजेक्ट ऑब्जेक्ट सिलेक्ट करते हैं तभी ये विजिबल होता है, यहाँ पे भी प्रोजेक्ट का ऑप्शन बाहर है। उसके बाद में यहाँ पे पुट्टी डिस्टोरेशन होता है, जब भी कोई हम लोग सिलेक्ट करते हैं उसके बाद में विजिबल हो जाता है, ठीक है। उसके बाद में ये ब्लॉक एंड रोटरी कॉपी का ऑप्शन है, ये भी बाहर आता है ब्लॉक एंड रोटरी कॉपी का। इसके बाद में टेक्सचर का ऑप्शन आता है, ये टेक्सचर का ऑप्शन यहाँ पे भी बाहर है। ये जि, जितने भी ऑब्जेक्ट है ये सब, उसके बाद में यहाँ पे आता है थ्री डी ग्राफिक्स का ऑप्शन और यहाँ पे आता है ग्राफिक्स ऑप्शन, ऑप्शन का, उसके ऊपर हम क्लिक कर रहे हैं। इसके बाद में इसको क्लीन करने के बाद आता है ड्राइंग कलर। तो सबसे पहले ये ड्राइंग की कलर है, ड्राइंग की कलर है मतलब ये क्या है, टू डी ड्राइंग कलर है, सिलेक्टेड ऐसा दिखेगा, मल्टीपल सिलेक्टेड ये कलर दिखेगा, पिंक कलर दिखेगा। ओवरलैपिंग अगर है तो रेड दिखता है, कभी कभी आपने देखा होगा कुछ प्रोग्रामिंग करते हैं उसके अंदर रेड कलर दिखता है और बाकी का कलर पिंक होता है। रेड इसलिए होता है कि वहां पे डबल वेक्टर है, एक के ऊपर एक वेक्टर कॉपी, उसकी वजह से वो दिखता है। और ये जो थोड़ा सा ब्राउन कलर होता है, थोड़ा सा ब्राउन कलर जो है ये टूल पाथ का कलर होता है। उसके बाद में यहाँ पे आ जाएंगे तो आप नीचे जो भी पर्पल कलर जब का भी दिखता है पर्पल कलर, तो ये आपका सिलेक्ट ग्रुप वेक्टर का होता है। और रिलीफ की क्लिप आर्ट का जो आउटपुट होता है वो ब्लू कलर में दिखता है। और जब भी वेक्टर हमारा लॉल होता है, लॉक होता है, ये हल्का सा स्काई ब्लू में दिख, दिखता है। अनसिलेक्टेड हमें ग्रे कलर में दिखता है। इसकी ड्राइंग कलर की जो सेटिंग है ये इस तरह से है, ये टू डी के लिए, ये सब टू डी के लिए था। टू डी का जो भी टूल पाथ है सब चीजें ये टू डी के लिए ही दिखता है। ये हो गया टू डी। उसके बाद में हम लोग आते हैं नीचे मशीनिंग में। तो मशीनिंग जो स्ट्रेटजी होती है वो वो हमें जब भी प्रोग्राम बनाते हैं वो टाइम में भी हमें दिखाता है, लेकिन हमें इधर ही देख लेना है। Machine strategy use clean milling by default, तो हमें उसको कुछ चेंज नहीं करना है। रास्टर डिफॉल्ट रेस्टर एंगल हमारा जीरो डिग्री रहेगा, उसको कुछ नहीं करना है। Start offset machining as edge, इसको कुछ नहीं करना, इसको चाहे तो हम मशीन पे कम ज़्यादा कर सकते हैं। उसके बाद में ये इंग्रेविंग एंट्री लिमिट 100, उसके बाद में use three D bridges by default, ठीक है, इसको कुछ नहीं करना। और यहाँ पे जो आता है टू डी प्रीव्यू टूल पाथ, तो इसमें क्या करते हैं, two D preview tool path में अगर शो आप अगर करते हो तो ये डायरेक्शन शो करता है। तो डायरेक्शन शो करने के लिए अभी हमने टूल पाथ नहीं बनाया, तो टूल पाथ में जब भी बनाऊंगा तो इसका डायरेक्शन भी आपको मैं ये करूंगा, दिखाऊंगा कि डायरेक्शन कैसा से होता है। यहाँ पे होता है रिवर्स डायरेक्शन। उसके बाद में थ्री डी टूल पाथ का जो ड्राइंग है रिपेयर एंड प्लंज मूव, ये दिखना चाहिए। Drawing rapid and plunge move जो होता है, जो ब्लू कलर में हमें दिखता है, वो भी मैं बाद में दिखाऊंगा, उसको भी टिक मार्क करके रखिए, वो दिखनी चाहिए। उसके बाद में यूज रिलीफ थिकनेस, उसको भी टिक मार्क करके रखिए। उसके बाद में सेव टूल पाथ डायलॉग बॉक्स, इसको कुछ करने की जरूरत नहीं है, सेम एज अ नंबर, बाकी कुछ नहीं है। और उसके बाद में import file, import and export resolution, text, default drawing option, ये सारे ऑप्शन मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताने वाला हूँ। Thank you, thank you so much.